नमस्कार दोस्तों, क्या आपने भी त्योहारों के इस सीज़न में भरपूर मिठाइयाँ और बाहर का प्रोसेस्ड फूड खाया है और आपका वज़न बढ़ गया है? तो इसमें कुछ गलत नहीं है, क्योंकि फेस्टिवल सीज़न होता ही इंजॉय करने के लिए है। लेकिन अब सबसे ज़रूरी बात यह है कि कैसे कुछ ही दिनों में हम अपना बढ़ा हुआ वज़न और फैट कम करें, जिसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है एक हेल्दी डाइट को फॉलो करना। और आपकी मदद के लिए आज हम आपको full day wise weekly Indian vegetarian diet plan बता रहे हैं, जिसे फॉलो करके आप कुछ ही दिनों में मोटापे से छुटकारा पा लेंगे। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल health and money को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और बेल के आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं वीक के डे वन यानी मंडे से। इस दिन ब्रेकफास्ट में आप ओट्स या रागी की इडली ले सकते हैं। इसके अलावा आप ऑप्शन में ओट मील ले सकते हैं। मिड मॉर्निंग स्नैक्स के लिए आप कोई भी सीजनल फ्रूट खा सकते हैं। लंच में आप राइस के साथ मिक्स वेज करी या एग करी खा सकते हैं और साथ में कर्ड या फिर बटर मिल्क का सेवन कर सकते हैं। सोमवार के दिन डिनर में आपको एक कटोरी दाल और एक कटोरी लौकी की सब्जी के साथ एक या फिर दो रोटी लेनी है। अब बात करते हैं दूसरे दिन की, तो इस दिन ब्रेकफास्ट में आप इडली सांभर खा सकते हैं। मिड मॉर्निंग स्नैक में आप ग्रीन टी लीजिए। लंच में आप सैलेड, स्टफ्ड वेजिटेबल, पराठा और दही का सेवन कीजिए। इवनिंग स्नैक्स के लिए आप भेल खा सकते हैं और डिनर में आप पालक टोमेटो सूप और वेजिटेबल खिचड़ी लीजिए और बेड टाइम पर आप मिल्क लीजिए, पर इसमें कोई क्रीम और शुगर का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो हल्दी वाला दूध पी सकते हैं। थर्ड डे यानी कि वेडनेसडे के ब्रेकफास्ट की बात करें तो इस दिन आप सुबह के नाश्ते में बॉइल्ड चना लीजिए। मिड मॉर्निंग स्नैक में कोई सीजनल फ्रूट या खजूर खाइए। लंच के लिए सैलेड, ज्वार की रोटी, आपके घर में बनी हुई कोई भी सब्जी और एक कटोरी दाल लीजिए। शाम को स्नैक में आप पोहा खा सकते हैं या फिर टी कॉफी पी सकते हैं, लेकिन कम से कम शक्कर के साथ। बुधवार के दिन रात के खाने में आप दो रोटी, सब्जी और सलाद लीजिए। अब डे फोर की यानी कि थर्सडे की बात करें तो मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में आप दो ओट्स चीला लीजिए, मिड मॉर्निंग स्नैक में फ्रूट लें और लंच के लिए आप वेजिटेबल सूप लें।
बाजरे की रोटी, दाल और मसाला छाछ लीजिए। इवनिंग स्नैक में आप थोड़े बहुत पॉपकॉर्न खा सकते हैं। डिनर में आप स्प्राउट पनीर सलाद के साथ कोई भी ग्रीन वेजिटेबल की सब्जी और दो रोटी लीजिए। बेड टाइम के वक्त अगर आपको भूख लगती है तो एक गिलास दूध पी सकते हैं। पांचवें दिन शुक्रवार के दिन आप ब्रेकफास्ट में पोहे लीजिए। मिड मॉर्निंग स्नैक में आप ग्रिल्ड पनीर का सलाद लीजिए। लंच में आप कोई भी वेजिटेबल और दाल खिचड़ी के साथ एक कटोरी दही लीजिए। इवनिंग स्नैक में आप ग्रीन टी या रोस्टेड मखाना ले सकते हैं। डिनर में सलाद, स्प्राउट्स, ज्वार की रोटी और कोई भी सब्जी लीजिए। सिक्स डे की बात करें तो उसमें आप दिन की शुरुआत आप वेजिटेबल दलिया के साथ कीजिए। मिड मॉर्निंग स्नैक में ड्राई फ्रूट लीजिए। लंच के लिए दो रोटी, कोई भी सब्जी, दाल, सलाद और छाछ का सेवन कीजिए। शाम के नाश्ते में आप खाखरा खा सकते हैं। डिनर में vegetable soup, brown rice, sambar और दही लीजिए। अब बात करते हैं वीक के आखिरी दिन की, जो है संडे। इस दिन मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में आप दलिया, उपमा और दही ले सकते हैं। मिड मॉर्निंग स्नैक में कोई भी सीजनल फ्रूट लीजिए। दोपहर के खाने में वेजिटेबल सैलेड, दाल, कोई भी सब्जी और ज्वार की रोटी खाइए। इवनिंग स्नैक में आप मूंग दाल का चीला खा सकते हैं। डिनर में आप चीट मील ले सकते हैं। जी हाँ, आपको आपकी मनपसंद का जो खाना है वो आप संडे के दिन खा लीजिए। लेकिन ये ध्यान ज़रूर रखिए कि आपको क्वांटिटी बिल्कुल कम ही रखनी है और अगर आप चीट मील नहीं खाना चाहते तो आप अपनी डाइट पर टिके रहें, तब तो बहुत ही बढ़िया। आप डिनर में सैलेड, कोई वेजिटेबल सब्जी, दो रोटी और स्प्राउट लीजिए। तो दोस्तों, ये था फैट लॉस और Weight Loss करने का weekly Indian vegetarian diet plan. तो अब आप इस डाइट को फॉलो कीजिए और एक महीने के अंदर मोटापे से छुटकारा पाइए। इसके अलावा अगर आप अपने vajan ghatane wali आयुर्वेदिक Weight Loss ड्रिंक के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।